नमस्कार, CNE TV में आपका स्वागत है। धर्म अध्यात्म के कार्यक्रमों की श्रृंखला में आज हम आपको एक ऐसे अद्भुत मंदिर के दर्शन कराने जा रहे हैं जो भले ही पर्यटन के नक्शे में शामिल ना हो, लेकिन उसकी बड़ी महत्ता है। यहाँ माँ झेड़ी देवी की शक्ति की दिव्य अनुभूति सैकड़ों लोग कर चुके हैं। यह मंदिर प्राकृतिक रूप से अत्यंत सुरम्य स्थान पर अवस्थित है। यहाँ आकर एक ऐसी आध्यात्मिक अनुभूति होती है जिसे शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता। यह मंदिर है माता झेड़ी देवी का, जिसे चुकम गांव के रक्षक और रामनगर के निकट स्थित मां गर्जिया की बहन के रूप में भी जाना जाता है। तो आइए आप भी दर्शन कीजिए इस मंदिर परिसर का।
ये प्राचीन माँ झेड़ी देवी का मंदिर है। मोहान से जब हम चुकम गांव को प्रवेश करते हैं तो देवी माँ के दर्शन होते हैं। शैतान देवता की बनाई गई थान से थोड़ा सा ऊपर सीढ़ियों से चढ़कर यहाँ पहुँचा जाता है। इस मंदिर के बारे में कई किंवदंतियाँ प्रसिद्ध हैं। बताया जाता है कि गांव में जब भी बाढ़ आती है तो सबसे पहले यहाँ से कभी 13 किलोमीटर दूर माँ गर्जिया देवी झेड़ी देवी को चिताती है। झेड़ी देवी को आवाज़ लगाने के बाद झेड़ी देवी, जो कि माँ गर्जिया की छोटी बहन के रूप में पूजनीय है, ये कहती हैं, धीरो दड़ा धीरो धरा बैणा धीर धरो, धीरो बैणा धीरो। इस धीरो बैणा धीरो पे प्रख्यात साहित्यकार बलवंत मनराल ने एक कहानी संग्रह का भी प्रकाशन किया है। वस्तुतः धीरो बैणा धीरो की प्रेरणा उन्हें चुकम गांव के इस माँ झेड़ी देवी के मंदिर से ही मिली। बहुत बड़ी कथा है कि जब कभी भी गांव में बाढ़ आई, पूरा का पूरा गांव तबाह हुआ, तो ग्रामीणों की रक्षा के लिए माँ ने हमेशा आवाज़ लगाई है। बहुत से ग्रामीणों का दावा है कि उन्होंने बाढ़ से पूर्व चेतावनी के रूप में माँ झेड़ी देवी की आवाज़ सुनी है, जो बहुत ज़ोर से चिल्ला के ग्रामीणों को अवगत कराती हैं कि नदी का बहाव इधर हो रहा है।
इस मंदिर की कथा मैंने आपको बताई है। आप ये विशाल वृक्ष भी देख सकते हैं। हाँ, एक बात और बताना चाहूँगा कि माँ झेड़ी देवी के मंदिर में सुबह शाम कहा जाता है कि बाघ यानी टाइगर भी नमन करने आता है। ये ऊंची जो पहाड़ी देख रहे हैं ये टाइगर का एरिया है। बाघ ने आज तक माँ झेड़ी देवी के मंदिर के निकट किसी पर हमला नहीं किया। यह भी एक बड़ी बात है। आप मंदिर को देख सकते हैं। यहीं रात के समय कई बार बाघ को विश्राम करते देखा गया है। ये हमारी लोक आस्थाएं हैं जो उत्तराखंड के पर्वतीय जनपदों में घर घर, गांव-गांव में होती हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में अवस्थित इन मंदिरों के पीछे बहुत बड़ी कहानी होती है। ज़रूरी नहीं कि जो मंदिर टूरिस्ट के आकर्षण का केंद्र हैं और सरकार के राजस्व का जरिया हैं वही पूजनीय है, बल्कि ग्राम देवता के मंदिर, कुल देवता के मंदिर एक ऐसे मंदिर और ऐसे पवित्र स्थान हैं जहां पर हम ईश्वर को, एक अद्भुत शक्ति को साक्षात महसूस कर सकते हैं। ये अनुभव की बात है कि ईश्वर भीड़ में नहीं, एकांत में मिलते हैं। भारी भीड़ में हमारे स्वर संभवतः परमात्मा तक पहुंच भी नहीं पाते, लेकिन जब हम अकेले शांत वातावरण में ईश्वर का स्मरण करते हैं तो अद्भुत शक्ति की अनुभूति होती है। फिलहाल इतना ही। मैं हूं आपके साथ दीपक मनराल।